नमस्कार मैं श्रोते अंगत और आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में जानिए कौन थी वो राजकुमारी जिन होने की एंस की अस्थापना फिर ऐसे बदली देश में स्वास्थ सेवाओं की सुड़त सन 1946 में भारत सरकार की तरफ से हुए एक सर्वे में इस तरह के पोस्ट गेजवेट मेडिकल इंसिट्यूट की सिफारिश की गई थी जहां इस आइडिया को तो सरहा गया लेकिन इसके निर्मान में लगने वाली रकम की वज़ा से चिंताय बढ़ गई थी एम्स यानि All India Institute of Medical Sciences जो हर स्वास्त आपदा में खबरों में रहता है कोविन-19 में भी देश का प्रतिस्ठ संस्थान फिर से खबरों में आ गया था यहां पर डॉन छोटा राजन को भी इलाज के लिए भर्टी कराया गया था एम्स पहुचना हर उस युवा का सपना होता है जो डॉक्टर बनने का सपना देखता है क्या आप जानते हैं कि कैसे इसकी शुरुआत थी और इसे किसने शुरू क्या था एम्स की नीव डाली थी राजकुमारी अम्रित कॉर ने और राजकुमारी अम्रित कॉर भारत की पह सभा में एक नया बिल पेश किया था कहते हैं कि जिस समय उन्होंने बिल पेश किया उन्होंने कोई स्पीच नहीं द्यार की थी लेकिन उन्होंने जो कुछ भी कहा उसकी मिसाल आज तक दी जाती है अमरित कॉर्ड ने कहा यह मेरा हमेशा से एक सपना था कि देश में पोस्ट ग्रेजवेशन के बाद की पढ़ाई के लिए प्रेडित कर सके इस बिल के पेश होने के एक साल बाद यानि सन 1946 में भारत सरकार की तरफ से हुए एक सर्वे में इस तरह के पोस्ट ग्रेजवेट मेडिकल इंसिट्यूट की सिपारिस की गई थी जहां इस आइडिया को तो सर 56 में दोनों सदनों में All India Institute of Medical Sciences Act को पास क्या गया और इस तरह से एम्स की निव परी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले अगर याब वीडियो आप हमारे फेस्बूप पेस पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बूप पेस को फॉलो कर अगर याब वीडियो आप हमारे यूट्यूप चानल पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूप चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद